हेलो बच्चों, welcome in NCERT science. तो आज हम क्लास एट्थ की science का चैप्टर थर्ड स्टार्ट कर रहे हैं, बल तथा दाब। इसके पहले हमने चैप्टर फर्स्ट और सेकंड को कंप्लीट कर लिया है। सो अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उनको देख सकते हैं। सो इस चैप्टर में क्या है, बल तथा दाब हमें पढ़ना है। बल क्या होता है, आपको इस इमेज में देखो दिख रहा है, एक जो व्यक्ति है वो क्या कर रहा है, ये जो कार है उसको पुश कर रहा है, धक्का मार रहा है। दूसरे इमेज में क्या दिख रहा है, एक लड़का है जो कि डॉग को जो है तो अपनी तरफ खींच रहा है। और थर्ड इमेज में क्या दिख रहा है आपको कि एक जो लड़का है वो बॉल को किक कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर ये जो व्यक्ति है एक कार, कार को धक्का मार रहा है, मतलब कार पर क्या बल लगा रहा है ना, Force अप्लाई कर रहा है। सेकंड इमेज में अगर वो लड़का कुत्ते को खींच रहा है अपनी तरफ, तो किससे, वो बल से ही तो खींच रहा है ना, बल अप्लाई कर रहा है। तीसरे इमेज में क्या दिख रहा है, एक लड़का है जो फुटबॉल को किक कर रहा है। सो वो क्या फुटबॉल पे जो है तो उसने बल लगाया तो फुटबॉल जो है तो ऊपर उसने उछाल लिया। सो यहाँ पर क्या है, ये क्या है, यहाँ पे बल हमें दिख रहा है, ठीक है। नीचे इमेज में दिख रहा है हमें कि ये जो मैग्नेट है, चुंबक है, वहाँ उसने क्या किया है, नीडल्स को अपनी तरफ खींचे हैं, जो यहाँ पे लोहे के आलपीने हैं उसको अपनी तरफ खींच रहा है। तीसरे में, दूसरे में क्या है, यहाँ पे जो कंघी है वहाँ पे पेपर जो है तो छोटे-छोटे पीसेस वहाँ पे अटैच हैं। कभी आपने घर पे देख किए होंगे, अगर आप कंघी को कपड़े या फिर बाल पे ऐसे रब करते हैं और उसके छोटे-छोटे पीसेस जो पेपर के होते हैं उनके पास ले जाएंगे तो वो उसको खींचते हैं अपनी तरफ। यहाँ पर भी क्या है, बल है एक तरह का। नारियल का जो है वो अपने पेड़ से नीचे गिर रहा है, ठीक है, तो ये किससे गिर रहा है, बल है वहाँ पे। तो यहाँ पे जो है तो डिफरेंट तरह के जो है तो बल हमें देखने को मिल रहे हैं। जो ऊपर इमेज दिख रही है यहाँ पे क्या है, ये संपर्क बल के उदाहरण है, और जो नीचे इमेज दिख रही है वो क्या है, असंपर्क बल के उदाहरण है। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे जो है तो संपर्क के साथ में जो है यहाँ पे बल लग रहा है तो दो पिंड जो दो ऑब्जेक्ट होते हैं उनका संपर्क है, और जो नीचे इमेज है यहाँ पे क्या असंपर्क बल है। यहाँ पे कोई संपर्क दिख रहा है क्या आपको? यहाँ पे कोई संपर्क नहीं है। यहाँ पे जो है तो ये जो लोहे के आलपिने हैं इसके दूर है, कोई संपर्क नहीं है, लेकिन फिर भी वहाँ पे बल लग रहा है, वो चुंबक अपनी तरफ खींच रहा है। पेपर के पीसेस नीचे थे, वो बल से के द्वारा ही उस पर चिपक गए हैं। नारियल झाड़ से ऊपर से और यहाँ नीचे ज़मीन पर गिर रहा है तो वहाँ पर बल है, कोई संपर्क नहीं है, लेकिन फिर भी वहाँ पर बल लग रहा है। तो ऐसे हमें यह समझ में आया कि अगर जो है तो दो पिंड, ठीक है, इसमें क्या है, अगर एक दूसरे के साथ सीधे संपर्क के कारण तथा अथवा एक और पिंड के द्वारा किए गए संपर्क के कारण अगर बल जो है तो वहाँ पे प्रयुक्त होता दिखाई देता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, संपर्क बल बोलते हैं। और अगर जो है तो दो पिंड के बीच में कोई संपर्क नहीं होता है और वहाँ पे बल हमें दिखाई देता है तो वह कैसा होता है, असंपर्क बल होता है, ठीक है।
इसी तरह से जैसे कि यहाँ पे क्या है, स्नायु बल आपने किस तरह का बल है, संपर्क बल है कि असंपर्क बल है, तो यह किसका है, संपर्क बल का उदाहरण है। क्यों? जो हम स्नायु बल का जो प्रयोग करते हैं वो हम किस लिए करते हैं, किसी चीज़ को उठाने के लिए, खींचने के लिए, ढकेलने के लिए। तो हम उस किसी ऑब्जेक्ट को हम तो उठाएंगे, ढकेलेंगे तो उसके संपर्क में आकर ऐसा करते हैं। तो यह जो भी क्रिया करते हैं तो हम किसी पिंड या ऑब्जेक्ट को संपर्क में रह के करते हैं। तो ये किस तरह का उदाहरण है, संपर्क बल का। इसी तरह से जो चुंबकीय बल होता है, है ना, और गुरुत्वीय बल हो गया, स्थिर विद्युत बल हो गया, ये किसके उदाहरण है, यह जो है तो असंपर्क बल के उदाहरण है, क्योंकि इनके दो जो ऑब्जेक्ट होते हैं इनके बीच में कोई संपर्क नहीं होता है, ठीक है। इसी तरह से आ, एक और बल होता है, कौन सा, घर्षण बल जिसको बोलते हैं। तो इसके लिए अगर आप प्लेन टेबल है वहाँ पे आपने गेंद रखी है और इसको हल्का सा जो है तो धक्का मारेंगे तो क्या होगा, वो धीरे धीरे आ जाएगी। जैसे ये टेबल है, यहाँ पर आपने एक बॉल है, ठीक है, और जैसे ही आप बॉल को हल्का धक्का मारेंगे तो थोड़ा धीरे जाएगी और यहाँ पे आगे जाके रुक जाएगी। प्लेन टेबल है तो, तो इससे क्या होगा कि आगे जाके वो कैसे रुक गई, क्योंकि वहाँ पे उसे घर्षण बल लगा, ठीक है। तो घर्षण बल कैसा है, जो दिशा के विपरीत में लगता है। अगर कोई वस्तु इस दिशा में जा रही है तो घर्षण बल उसके विपरीत दिशा में जो है तो अप्लाई होता है। इसी का उदाहरण है, जैसे कि यहाँ पर हम चल रहे हैं ज़मीन पे, तो किसके द्वारा चल रहे हैं हम, घर्षण बल के द्वारा ही। अगर घर्षण बल कम हो जाता है, जैसे कि आ, कोई जा रहा है केले के छिलके पे अगर स्लिप हो रहा है, गिर जाता है, तो क्यों? क्योंकि केले के छिलके पे घर्षण बल कम रहता है और वह स्लिप हो जाता है। कीचड़ में घर्षण बल कम रहेगा और इसलिए हम वहाँ पे स्लिप हो जाते हैं। हम राइटिंग करते हैं कॉपी में पेन पेंसिल की सहायता से जो लिखते हैं, तो वहाँ पर भी क्या हमें घर्षण बल देखने को मिलता है, तभी हम लिख पाते हैं। अगर वहाँ पर घर्षण बल कम होगा तो क्या होगा, हम स्लिप हो जाएगा और हम जो है तो नहीं लिख पाएंगे। तो यह सब किसके उदाहरण है, घर्षण बल के। फिर यहाँ पे एक एक्टिविटी दी हुई है, हमें एक बड़े से प्लास्टिक के ट्रे में पानी भरना है और उसमें जो है तो दो बॉटल लेने हैं और बॉटल के ऊपर क्या करना है, हमें मैग्नेट जो है तो ऐसे वहाँ पे चिपका देना है, ठीक है। फिर हमें क्या करना है, और दोनों बॉटल को पानी में डालेंगे तो देखेंगे कि अगर जो है तो सेम पोल है अगर, तो क्या करेंगे, एक दूसरे को जो है तो रिपेल करेंगे, और अगर जो है तो अपोजिट पोल है तो क्या करेंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे असंपर्क बल हमें देखने को मिल रहा है। सो, यहाँ पर आगे क्या है, बैलेंस्ड एंड अनबैलेंस्ड फोर्सेस, ठीक है, संतुलित और असंतुलित। इसके नाम से ही आपको दिख रहा है, संतुलित मतलब कि ऐसा बल जो संतुलित हो दोनों तरफ, और असंतुलित मतलब कि वह असंतुलित हो। जैसे यहाँ पे एक एक्टिविटी दी हुई है, एक टेबल है, टेबल के ऊपर हमें क्या रखना है, खाली खोखा, ठीक है, जो कार्डबोर्ड बॉक्स होता है उसको लेंगे और उसके जो है तो दोनों साइड में क्या हम मजबूत डोरी या धागा है उसको जो है तो ऐसे ही हैंग कर देंगे, झुला देंगे, और उसके नीचे हम ऐसे तराजू को बांध देंगे। फिर हम क्या करेंगे, दोनों साइड में पहले समान द्रव्यमान रखेंगे तो क्या होगा, ये धागा खिसकेगा नहीं। क्यों नहीं खिसकेगा, क्योंकि दोनों साइड में जो है तो क्या है, संतुलित बल जो है तो लगेगा, ठीक है, इस इधर से और यहाँ से दोनों साइड से संतुलित बल लग रहा है। लेकिन अगर हम एक साइड में जो है तो कोई सी द्रव्यमान को बढ़ा देंगे तो क्या होगा कि इधर जो बल है वह अलग-अलग हो जाएगा तो जो है तो यहाँ इधर जो झुकाव आ जाएगा, ठीक है, इधर ज़्यादा बल लगेगा, इधर झुकाव आ जाएगा। तो यह कैसा हो, क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पे असंतुलित बल हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके एग्जाम्पल जैसे आपने रस्सी खींचते हुए खे, जो खेल खेले होंगे, दोनों साइड में अगर इक्वल जो है तो लोग रहते हैं, स्ट्रेंथ रहेगी तो बराबर कोई किधर भी नहीं खींचती है रस्सी। लेकिन अगर एक साइड में ज़्यादा लोग हो गए, ज़्यादा बल लग रहा है तो उधर साइड जो है तो सामने वाले भी खींच के आ जाते हैं। तो यह सब किसका उदाहरण है, जो है संतुलित और असंतुलित बल का, ठीक है। इसके बाद जो है तो हमें जो है तो क्या पढ़ना है, जड़त्व, ठीक है, Inertia. तो Inertia क्या होती है कि कोई भी अगर जो पिंड ऑब्जेक्ट है अगर वो स्थिर है तो स्थिर ही रहेगा, और अगर वह गतिमान है, गतिशील है तो वह गतिशील ही रहेगा जब तक हम बाहरी Force जो है, बाहरी बल उसमें नहीं अप्लाई करेंगे। तो इसे वो क्या बोलते हैं, हम Inertia बोलते हैं। Inertia जो है तो आ, किस प्रकार के हैं, तीन तरह के इसके प्रकार हैं, विराम अवस्था जड़त्व और गति का जड़त्व और क्या है, दिशा का, ठीक है। सो विराम अवस्था मतलब कि कोई भी अगर वस्तु जो है तो स्थिर है तो वह स्थिर ही रहेगी जब तक हम उसमें बाहरी जो है तो बल नहीं लगाएंगे। गति का है मतलब गति में रहेगी जब तक हम उसमें कोई बाहरी Force नहीं अप्लाई करेंगे। उसका उदाहरण क्या है कि जैसे कि बिजली से पंखे घूमते हैं तो वो क्या है, गति है उसकी, ठीक है, गति कर रहा है, और जैसे ये जैसे बंद करेंगे लेकिन वह जो है तो गति करता हुआ वह क्या थोड़ी देर तक हमें घूमता हुआ उसके उसके पंखे हमें दिखाई देती हैं, ठीक है। इसी तरह से बस जैसे चल रही है तो गति में है, और जैसे ही स्टॉप होती है तो हम आगे तरफ हमको झटका लगता है, ठीक है। सो यह किसके द्वारा है, गति का जो जड़त्व है उस नियम के द्वारा है। दिशा का जड़त्व मतलब कि जैसे आप बाइक से जा रहे हैं सीधे रास्ते पे और अचानक अगर आप मोड़ लेते हैं तो थोड़ा सा क्या होता है जो है तो यात्री को झटका लगता है जब वो मोड़ लेता है। तो यह दिशा, एक दिशा थी और उसके बाद अचानक से जब हम टर्न लिए तो यह किसका है, दिशा का है, तो जड़त्व इस नियम के आधार पर है, ठीक है। सो हमारा यह कंप्लीट हुआ है। नेक्स्ट पार्ट में हम क्या पढ़ेंगे, Pressure पढ़ेंगे, ओके।